दोस्तों, Instagram एप्लीकेशन को यूज करके किस तरीके से आप अपने पोस्ट को बूस्ट कर सकते हैं उसके बारे में डिटेल से इस वीडियो में बात करेंगे। मैं आपको अपने मोबाइल फ़ोन के स्क्रीन पे ले चल के समझाऊंगा कि किस तरीके से जो आपने पोस्ट किया है Instagram पे उसे किस तरीके से बूस्ट करेंगे, किस तरीके से पेमेंट मेथड ऐड करेंगे, बूस्ट करने के बाद किस तरीके से इनसाइट्स देखेंगे, बूस्ट करते वक्त क्या-क्या प्रोसेस से आपको गुजरना पड़ता है, उन सारी चीज़ों के बारे में इस वीडियो में बात करेंगे। तो मैं आपसे बोलना चाहूँगा कि इस वीडियो को पूरी तरीके से देखें और थोड़ा शांति से देखें ताकि आपको ये सारी चीज़ें जो मैं आगे चल के बताने वाला हूँ वो समझ में आए। चलिए ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हुए मैं मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन पे चलता हूँ और आपको डिटेल से सारी चीज़ें समझाता हूँ। लेकिन उससे पहले मैं आपका 10 सेकंड लेना चाहूँगा। अगर आपको कोई भी सर्विसेज चाहिए डिजिटल मार्केटिंग की, कोई वेबसाइट बनवानी है या Instagram या Facebook Ads में कोई प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं तो जो नीचे नंबर दिया गया है स्क्रीन पे उस पर आप मैसेज कर सकते हैं या फिर आप हमारी सर्विसेज बुक कर सकते हैं हमारे website W W dot the ads care dot com पर विजिट करके। ठीक है, thank you. और आगे चलते हैं और इसको पूरी तरीके से समझते हैं। तो ये है मेरा Instagram अकाउंट और सबसे पहले मैं आपको प्रोफाइल दिखा देता हूँ। इसकी सिंपल प्रोफाइल है। ध्यान दें, Instagram पे ऐड चलाने के लिए आपके पास ऐड अकाउंट होना चाहिए। ऐड अकाउंट है या नहीं उसकी चेकिंग करने के लिए आपको यहाँ पे थ्री लाइन पे क्लिक करना है, सेटिंग एंड प्राइवेसी पे क्लिक करना है, बिजनेस टूल्स एंड कंट्रोल पे क्लिक करने के बाद ऐड पेमेंट्स पे क्लिक करना है। जैसे ही आप ऐड पेमेंट्स पे क्लिक करेंगे यहाँ पे पेमेंट मेथड आ जाएगा। अब मैं ऐड अकाउंट के बारे में थोड़ा सा आपको बता देता हूँ। ऐड अकाउंट फेसबुक का भी होता है, ऐड अकाउंट Instagram का भी होता है। अगर आपका कोई Instagram का ऐड अकाउंट है तो सिर्फ वो Instagram का रहेगा, उस वो फेसबुक में नहीं शो होगा। जैसे कि ये है एक मेरा Instagram का ऐड अकाउंट है जो जिस जिसे Instagram ने खुद बना दिया है, ठीक है, ऑटोमेटिकली। और इसके अंदर कोई फेसबुक का कनेक्शन नहीं है, कोई नाम नहीं है, your account सिर्फ लिखा हुआ है, ठीक है। लेकिन अगर आपका फेसबुक का ऐड अकाउंट रहेगा तो वो फेसबुक के बिजनेस मैनेजर या फेसबुक पे जब आप business dot Facebook dot com के अंदर जाएंगे तो वहाँ पे वो ऐड अकाउंट शो करेगा, ठीक है। और अगर Instagram का ऐड अकाउंट नहीं है, कुछ भी नहीं है, तो यहाँ पे आपको फेसबुक लॉगिन करने के लिए बोलेगा और जब आप फेसबुक लॉगिन करेंगे तो ऑटोमेटिकली ऐड अकाउंट आपका यहाँ पे शो हो जाएगा। और ऐड अकाउंट चेंज करने के लिए आप add new payment method with Facebook account पे क्लिक कर सकते हैं और फिर ये फेसबुक पे रीडायरेक्ट करके आपको लॉगिन करवाएगा और वहाँ से आप सारी चीज़ें कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे आप जैसे देख सकते हैं। हाँ, ध्यान दें कभी-कभी इस टाइप का एरर भी आता है अगर आपका फेसबुक सही से कनेक्ट नहीं है या फिर बार-बार आपने डिसकनेक्ट या कनेक्ट किया है तो, तो इस बात का काफ़ी ज़्यादा आपको यहाँ पे ध्यान देना पड़ेगा। और अगर आपको ऐसी कोई प्रॉब्लम है तो आप मुझसे कनेक्ट कर सकते हैं और फिर इस प्रॉब्लम को सॉल्व किया जा सकता है। ओके, ठीक है। अभी हम एड पेमेंट्स पे आ जाते हैं और एक बार के लिए मैं आपको एड अकाउंट शो कर देता हूँ। जैसे कि ये एड अकाउंट है, इसमें तीन सौ नवासी यानी थ्री हंड्रेड एटी नाइन रुपये है। एड फंड्स पे क्लिक करने के बाद आप पैसे ऐड कर सकते हैं। और पैसे कैसे ऐड करेंगे, क्या पेमेंट मेथड का वे होता है पैसे ऐड करने का, उस पर मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना दिया है, तो अगर आप वो देखना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है। अभी हम सिंपल देखेंगे कि ऐड को कैसे बूस्ट करते हैं। उसके लिए सबसे पहले हम पोस्ट पे आ जाएंगे, यहाँ Boost Post के बटन पे क्लिक करेंगे, ठीक है। देखिए, किसी कोई भी पोस्ट अगर आप Instagram पे करते हैं और आपका Instagram अकाउंट बिजनेस में है कन्वर्ट, तो आप आराम से बूस्ट कर सकते हैं, ठीक है। एक चीज़ और जो मैंने नहीं बताई वो ये है कि बिजनेस Instagram अकाउंट ही आ, होता है जहाँ पे आपको पोस्ट बूस्ट करने का ऑप्शन मिलता है। तो अगर आपका नॉर्मल Instagram अकाउंट है तो उसे बिजनेस में कन्वर्ट कर लीजिए। उसके लिए भी मैंने एक वीडियो बना दिया है, उसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। अब यहाँ पे गोल सेलेक्ट करने का ऑप्शन दे रहा है कि क्या गोल है आपका अगर आप ये पोस्ट बूस्ट करना चाहते हैं। आप चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस पोस्ट को देखते हुए आपकी प्रोफाइल पे आएँ, या ज़्यादा से ज़्यादा लोग आपकी वेबसाइट पे विजिट करें, या ज़्यादा से ज़्यादा लोग आपको मैसेज करें, ठीक है। तो अगर आप मैसेज चाहते हैं तो आपने मैसेज पे टैप किया। यहाँ पे आपको व्हाट्सएप कनेक्ट करने का ऑप्शन होता है। आप व्हाट्सएप नंबर डालेंगे, ओटीपी डालेंगे व्हाट्सएप का, तो वो कनेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ से आपको डायरेक्ट व्हाट्सएप मैसेज मिलेंगे अगर इस पर टैप किया है। अगर आपने Instagram पे टैप किया तो Instagram पे मैसेज मिलेंगे, ठीक है। और यहाँ पे कॉल टू एक्शन का बटन है। देखिए, मैसेज का दो ही ऑप्शन है Instagram पे, या तो आप व्हाट्सएप पे मैसेज लीजिए या फिर Instagram पे मैसेज लीजिए। तो दोनों में से किसी एक को आपको टैप करना होगा। और उसके बाद कॉल टू एक्शन में क्या बटन आप डालना चाहते हैं, बुक नाउ का बटन डालना चाहते हैं, ऑर्डर नाउ का, कॉन्टैक्ट अस का, सेंड मैसेज का, तो वो बटन आप यहाँ पे डाल सकते हैं। जैसे कि मैं कॉन्टैक्ट अस का बटन डालना चाहता हूँ, ठीक है। उसके बाद आपको सेव के बटन पे क्लिक कर देना है। तो ये है, ये रहा गोल का ऑप्शन, गोल कैसे आपको सेलेक्ट करना है। अब आपको नेक्स्ट के बटन पे क्लिक करना है, ठीक है। नेक्स्ट के बटन पे क्लिक करने के बाद या तो ऑटोमेटिकली आप ऑडियंस सेलेक्ट कर लीजिए कि Instagram का जो भी मन हो जहाँ भी हो दिखाए, वो दिखाना चाहे तो वो दिखा सकता है। या फिर आप चाहते हैं कि आप कोई मतलब ऑडियंस क्रिएट करें, ठीक है, तो आपको क्रिएट योर ओन ऑडियंस पे क्लिक करना है, ठीक है। यहाँ पे जैसे कि अभी पीछे देखा ना आपने, यहाँ पे एक रिजॉर्ट नाम का ऑडियंस है, ये ऑलरेडी मैंने क्रिएट किया है। अगर आप दूसरा क्रिएट करना चाहते हैं तो क्रिएट योर ओन पे क्लिक। अब यहाँ पे ऑडियंस का नाम डालिए, ठीक है। जैसे मैं कोई भी ऑडियंस का नाम डाल देता हूँ, टेम्प डाल देता हूँ, ठीक है, टेम्परेरी। अब आपको लोकेशन चूज़ करना है तो लोकेशन में आप इंडिया चूज़ कर सकते हैं या फिर जहाँ का भी लोकेशन आप चूज़ करना चाहते हैं, ठीक है। जैसे कि ये गलत है, मैं एक मिनट सॉरी इंडिया सेलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है, इंडिया, ठीक है, इंडिया सेलेक्ट हो गया, इसको मैं डिलीट कर देता हूँ। या फिर आप लोकल मतलब एड्रेस चूज करना चाहते हैं या फिर करंट लोकेशन आप चूज करना चाहते हैं तो वो सारी चीज़ें आप यहाँ से देख सकते हैं और सेव के बटन पर क्लिक कर सकते हैं। अब इंटरेस्ट, देखिए इंटरेस्ट डालने से पहले आपको ये ध्यान देना होगा कि आपका पोस्ट किस कैटेगरी का है और आप किस टाइप की ऑडियंस Instagram से चाहते हैं।
जैसे कि मेरा पोस्ट है कि अगर कोई बिजनेस ऑनर है और उसे वेबसाइट बनवानी है, ठीक है, तो मैं यहाँ पे स्मॉल बिजनेस ऑनर टाइप करूँगा, ठीक है, स्मॉल बिजनेस, ठीक है, स्मॉल बिजनेस टाइप कर दिया मैंने। और उसके बाद सजेस्ट सजेस्टेड इंटरेस्ट मेरे सामने आ चुके हैं, small and medium enterprises, startup companies, entrepreneurship, ठीक है, सोल प्रोपराइटरशिप, ये कई सारे इंटरेस्ट आ चुके हैं, ठीक है। तो इस कैटेगरी में जिनका बिजनेस होगा, बेसिकली बिजनेस की कैटेगरी है, तो इन लोगों को तो वेबसाइट चाहिए होगी, और अगर वेबसाइट चाहिए तो वो यहाँ पे मेरे पोस्ट को देखेंगे और मुझे मैसेज करेंगे। इस टाइप से हम यहाँ पे इंटरेस्ट को चूज़ करते हैं, ठीक है। या फिर जैसे कि पोस्ट था होटल एंड रिजॉर्ट का पोस्ट है, तो मैं चाहता हूँ होटल एंड रिजॉर्ट जिसका हो उसका ऑनर मिले, तो उस टाइप से अगर आपको यहाँ पे इंटरेस्ट मिल रहा है तो आप डाल सकते हैं। तो जैसे मुझे सिर्फ बिजनेस ऑनर का चाहिए तो मैंने बिजनेस ऑनर का इंटरेस्ट डाल दिया, या आपका जिस प्रकार का बिजनेस है उस प्रकार का आप इंटरेस्ट यहाँ पे सर्च कर सकते हैं और उसके बाद सजेस्टेड इंटरेस्ट पे क्लिक करेंगे तो आपको काफ़ी सारे इंटरेस्ट यहाँ पे मिल जाएंगे, ठीक है। तो इस तरीके से इंटरेस्ट जो है आप फाइंड कर सकते हैं। एज एंड जेंडर की बात आती है कि किस एज के लोगों को आपको आपका ऐड दिखाना है। जैसा कि मुझे दिखाना है बीस, बीस वर्ष से फिफ्टी वर्ष तक, ठीक है। तो यहाँ पे देखो इस टाइप से जो है मैं एज सेलेक्ट कर लेता हूँ या फिर मैं 18 सेलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। तो इस टाइप से आप जो एज यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं, मेल या फीमेल सेलेक्ट कर सकते हैं, तो दोनों है, ऑटो है, दोनों लोगों को मुझे दिखाना है, तो जस्ट मैंने यहाँ पे सेव के बटन पे क्लिक कर दिया। बस इतना ही ऑडियंस का यहाँ पे ऑप्शन होता है और बाकी आपको सेव के बटन पे क्लिक कर देना होता है, ठीक है। जैसे सेव हो गया ये, और मैंने टेम्प जो है ऑडियंस सेलेक्ट कर ली और नेक्स्ट के बटन पे मैं क्लिक कर रहा हूँ। अब यहाँ पे आपके पास बजट का ऑप्शन है कि क्या बजट है आपका। जैसे कि मेरे पास एक सौ पैंसठ रुपये डेली मैं खर्च करना चाहता हूँ सात दिन तक, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे टोटल ग्यारह सौ पचपन रुपये मेरे खर्च होने वाले हैं सात दिन तक, और इतनी रीच मुझे मिलेगी। जिस तरीके से आप बजट बढ़ाएंगे उस तरीके से आपकी रीच भी बढ़ती जाएगी और आपका बजट भी बढ़ता जाएगा। तो अगर आपके पास दो सौ रुपये बजट है, ठीक है, आपके पास मान लीजिए दो सौ रुपये बजट है, दो सौ सैंतालीस, और इसको आप तीन दिन तक चलाइए, ठीक है, तीन दिन तक चलाइए और टेस्ट करिए। अगर अच्छा रिजल्ट नहीं मिल रहा है तो कैंपेन को बंद कर दीजिए, फिर दोबारा कैंपेन क्रिएट करिए। इस तरीके से आप जो बजट एंड ड्यूरेशन जो है वो सेट कर सकते हैं। यहाँ से आप बजट बढ़ा सकते हैं, यहाँ से आप टाइम बढ़ा सकते हैं। और एक बटन यहाँ पे आपका और है, run this ad until I pause it, यानी आप जैसे आप आपने बजट सेलेक्ट कर, कर लिया यहाँ पे 400, अब चार सौ रुपये डेली आपके स्पेंड होते रहेंगे जब तक आप इसे बंद नहीं करेंगे। तो इस तरीके से आप जो है वो बजट भी सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट के बटन पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे रिव्यू योर एड का ऑप्शन आ चुका है, मतलब आप अपने ऐड को देख लीजिए, प्रीव्यू देख लीजिए, एड गोल, ऑडियंस सब सेलेक्टेड है।
यहाँ पे इसने टोटल जो है वो बजट आपका दे दिया एक सौ चौरानवे रुपये, वन नाइन्टी फोर रुपये, और Boost Post का यहाँ पे बटन है। देखिए क्या होता है ना कि अगर आपके पास पैसे नहीं है तो यहाँ पे पेमेंट में जीरो आएगा और फिर यहाँ पे ऐड फंड्स का ऑप्शन होगा, तो आप उतने पैसे ऐड कर लीजिए, क्योंकि प्रीपेड एड अकाउंट में यही होता है कि उतने पैसे आपको ऐड करने होते हैं, उसके बाद ही आपको Boost Post के बटन पे क्लिक करना होता है। तो जैसे ही पैसे वहाँ पे रहेंगे मैं Boost Post के बटन पे क्लिक करूँगा तो ये जो पोस्ट है यहाँ पे देख सकते हो सक्सेसफुली बूस्टेड आ चुका है, ठीक है। ओके मैं क्लिक करता हूँ और इसको एक बार और रिफ्रेश करूँगा तो यहाँ पे जो पोस्ट है वो मतलब बूस्ट के लिए चली गई, यानी पेंडिंग अप्रूवल, यानी ये चली गई है अप्रूव होने के लिए। तो जैसे ही अप्रूव हो जाएगी हम व्यू इनसाइट्स पे क्लिक करेंगे तो जो भी हमारा एड स्पेंड कर रहा है, जितने भी हमारे रीच टारगेटिंग वो सब आ रहे हैं, वो हमें यहाँ पे दिखाया जाएगा, कितना रुपया आज का स्पेंड हुआ, कॉस्ट पर मैसेजिंग कन्वर्जन कितना हुआ, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे मिलेंगी। तो इस तरीके से हम Instagram से पोस्ट पोस्ट कर सक-, करते हैं और यही वे है, ठीक है। इस तरीके से इनसाइट्स आप देख सकते हैं। और अगर आपका एड अकाउंट Facebook का है, ठीक है, तो आप मेटा एड्स का ऐप भी डाउनलोड करके वो सारी चीज़ें देख सकते हैं। मेटा एड्स कैसे यूज करते हैं उसके लिए भी मैंने वीडियो बना रखा है, उसका लिंक भी मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। ध्यान आपका यही देना है कि जब भी आप कोई भी पोस्ट वगैरह बूस्ट कर रहे हो तो वो एड्स अकाउंट से होते हैं, और एड्स अकाउंट कैसे चेक करना है, क्या है उसकी डिटेल, इसके लिए बिजनेस टूल एड्स पेमेंट्स में आके वो एड अकाउंट चेक कर सकते हैं कि कौन सा एड अकाउंट कनेक्ट है और किस एड अकाउंट से ऐड चल रहा है। तो ये है वे Instagram से पोस्ट को बूस्ट करने का, ठीक है।